नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सबका Books wale Bhaiya पे। आज जिस किताब के बारे में मैं बात करने जा रहा हूँ वो है जी हाँ, Paanch din by Surendra Mohan Pathak ji. Pathak ji कौन है इसका परिचय देने की वैसे ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो लोग नहीं जानते, Hindi crime fiction के इंडिया के सबसे ज़्यादा पढ़े जाने वाले ऑथर हैं। इस किताब को, जो उनकी लेटेस्ट किताब है, इसको मिलाकर वो कुल 312 किताबें लिख चुके हैं। जी हाँ, जिसमें उनकी ऑटोबायोग्राफी भी शामिल है और इनके द्वारा बनाए गए किरदार सुनील, विमल और सुधीर सीरीज, जिसका कि ये नॉवल है, ऐसे कई किरदारों के जन्मदाता है Surendra Mohan Pathak ji. तो दोस्तों, ये नॉवल आया है सुधीर कोहली सीरीज़ में, जैसा कि आप देख सकते हैं इस पर लिखा है सुधीर सीरीज़ 23। और मेरे जैसे जो पाठक जी के फ़ैन हैं, लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे कि पाठक जी एक नई बुक निकालें। पिछले साल बुक फेयर के दौरान, दिल्ली के बुक फेयर के दौरान, माफ़ी चाहूँगा, इसी साल दिल्ली के बुक फेयर के दौरान उनकी दो किताबें आई थी, मेरी जान के दुश्मन और झूठी औरत, लेकिन वो पुरानी किताबें थी और झूठी औरत एक तरह का रीराइट करी थी उन्होंने, लेकिन बहरहाल वो प्लॉट पुराना था। तो इस बार ये दोस्तों उनकी नई किताब है, बिल्कुल latest book, Sudhir Kohli series के ट्वेंटी थर्ड बुक है। और बुक के बारे में बात करें तो जो लोग पाठक जी को पढ़ते हैं वो जानते हैं सुधीर कोहली कौन है, जो कि एक डिटेक्टिव हैं, और उनके अंदाज से उनके जो डायलॉग्स हैं, योर्स ट्रूली और, और भी बहुत कुछ, आप उन सबसे वाकिफ़ ही होंगे। बहरहाल जो नहीं है तो वो है कि सुधीर एक प्राइवेट डिटेक्टिव हैं, जो पीडी कहते हैं शॉर्ट में, और काफ़ी आशिक मिजाज किस्म के व्यक्ति हैं, जिसके आपको कई एग्जाम्पल्स इस बुक में भी दिखेंगे। तो बहरहाल अगर हम आए बुक की स्टोरी पे, तो दोस्तों सुधीर जो कि डिटेक्टिव है, उनके पास कपिल अवस्थी नाम से एक व्यक्ति आते हैं केस लेकर, और कपिल उनको कहते हैं कि उनको ये लग रहा है कि उनकी जान को खतरा है, और वो इंस्टांसेस देते हैं कि कैसे पिछले दिनों उनके घर में उन पर जानलेवा हमले हुए हैं, किस तरह से वो भाग्यवश बच गए, लेकिन उनको लग रहा है कि शायद अगली बार ना बचें, और उनको शक है कि ये काम उनकी बीवी कर रही है। जी हाँ, उनकी बीवी उनकी जान लेना चाहती है। गौरतलब बात है कि जो कपिल अवस्थी हैं, जो सुधीर के पास केस लेकर आते हैं, वो एक, एक घर जमाई हैं और वो अपनी बीवी के ही घर में, जो कि उनके फादर इन लॉ का, उनके ससुर का घर है, वहाँ पर रहते हैं। तो बहरहाल हमारे डिटेक्टिव जो हैं सुधीर जी, वो इस मामले की तफ्तीश के लिए उनके घर जाकर रहते हैं और कपिल उनको एक दोस्त के तौर पर इंट्रोड्यूस करते हैं, जो कि एक मुंबई बेस्ड बिजनेसमैन है और दिल्ली कुछ काम से, आप कह सकते हैं कि छुट्टी पर आए हुए हैं। तो दोस्तों, कहानी जैसे जैसे वो समझते हैं कि क्या हो रहा है, घर के मेंबर्स को समझते हैं कौन क्या है, क्या करता है और क्या वो उनमें से कोई कातिल हो सकता है, तो एक कहानी का एक बहुत इंटरेस्टिंग मोड़ आता है जिसमें कि पता चलता है कि उनकी कपिल की वाइफ ये आइडेंटिफाई कर जाती हैं कि जो सुधीर है वो एक डिटेक्टिव है, उनका कोई दोस्त वोस्त नहीं है। तो बहरहाल उनकी वाइफ कहती हैं कि मुझे नहीं पता कि तुम किस मकसद से आए हो, लेकिन मैं तुम्हें एक काम देती हूँ। और जी हाँ, हैरानी के बात कि वो खुद बताती हैं कि उनकी जान लेने की कोशिश हो रही है। तो आप देख सकते हैं कहानी कैसा यहाँ पर ट्विस्ट लेती है, क्योंकि वाइफ को भी सेम शक है कि उनके हस्बैंड जो कि कपिल अवस्थी जो सुधीर के क्लाइंट हैं, उसकी जान लेने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ से कहानी, जैसा मैंने कहा, एक नया मोड़ लेती है और जितने कैरेक्टर्स पाठक जी ने इस बुक में डाले हैं और जितने छोटे छोटे इंस्टेंसेस यहाँ से वहाँ दिखाए हैं, आप नॉवल के एंड में ये समझेंगे कि हर कैरेक्टर का अपना एक एक रोल है। और जैसे पाठक जी ने नॉवल लिखा है, एक बहुत अच्छी बात है कि जैसे मैंने पढ़ा तो मेरे को अनुभव हुआ कि किसी ना किसी वक्त पर लगभग हर किसी में ही एक बार शक की सुई जाती है। जी हाँ, ये बहुत बहुत अहम बात है इस नॉवल की कि आपको लगभग किस सभी पर ही एक ना एक बार शक होएगा। लेकिन पाठक जी ने बिना किसी वजह से वो किंग ऑफ crime fiction नहीं माने जाते, बिना किसी वजह से उन्होंने 300 किताबें नहीं लिख ली। तो यदि आपको लगता है कि आप इजीली कातिल को पकड़ लेंगे इस बुक में, आइडेंटिफाई कर पाएंगे, तो मेरा मानना है ऐसा नहीं होएगा और अंत तक ये नॉवल आपको बांधे रखेगा। तो जैसा मैंने कहा कि अलग अलग कैरेक्टर्स का जो ताना बाना उन्होंने बुना है और जितनी छोटी छोटी घटनाएं दिखाई हैं, एंड में वो बहुत सक्सेसफुली लिंक अप कर पाए हर चीज़, ये बहुत बड़ी खूबी है इस बुक की और एक बहुत बड़ा रीज़न है कि क्यों मैं ये बुक आपको रेकमेंड करूं। और यही कहूँगा कि तिरासी की वर्ष है उन आयु है उनकी पाठक जी की, तीन सौ बारहवीं किताब है, लेकिन पर्सनली मैंने उनकी काफ़ी किताबें पढ़ी हैं और मैं शत प्रतिशत शत प्रतिशत ये कहता हूँ कि पाठक जी का जादू अभी भी बरकरार है। तो जो पाठक जी के फैंस हैं ज़रूर पढ़िए। यदि आप पाठक जी के फ़ैन नहीं हैं तो भी इस बुक को ज़रूर पढ़िए और पाठक जी की और भी बहुत सी बेहतरीन किताबें हैं उनको ज़रूर पढ़िए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। एक बार पाठक जी का भी धन्यवाद। पाठक जी आपने बहुत ही अच्छा नॉवल लिखा है। मैं उम्मीद करता हूँ आप खुश रहें, स्वस्थ रहें और ऐसे ही और कई नॉवेल्स लिखकर हमारा मनोरंजन करें। धन्यवाद।